गुद मॉरिंग टू आल आफ यू ए स्टुडेंट्स, माइ नेम इज अजीत कुमार्तिर पाथी फॉम बागवत विद्यापिर छपड़ा ए स्टुडेंट आज एक्सोसाइस थ्री हम लोग पढ़ेंगे जैसे यहाँ पे कोश्चन नंबर वन दिया हुआ है write the number so on the abqus ओके यानि यहाँ पे आप लोग given में देख रहे हैं कि यहाँ पे abqus दिया हुआ है और इस abqus को count करके हमें सिर्फ number लिखने है यहाँ पे ठीक है तो चली हम यहाँ से count करना start करते हैं जैसे इसमें है 1,2,3 यानि इसमें total number of abqus कितने हैं, 3 है उसी तरह से next count करेंगे 1, 2, 3, 4 इसमें total number आप एबकस कितने है 4 है उसी तरह से next 1, 2, 3, 4, 5 यानि इसमें total number आप एबकस कितने है 5 है और उसके बार next 1, 2, 3 यानि सिर्फ आप लोगो इसमें एबकस को count करके और यहाँ पे आप लोगो number में लिख देना है ओके उसी तरह से next बाकी सारे question में भी हम लोगो वही work करना है चलिए उसके बार next हम लोग आगे की ओर बढ़ते है question number 2 की ओर so the following number on the एबकस अब यहाँ पे आप लोगो number दिया हुआ है और इसी number को एबकस में एबकस बनाना है आप लोगो ठीक है तो चलिए यहाँ पे तो आप लोग दियान दीजे जैसा कि हमने यहाँ पे बनाया है चलिए यहाँ पे जैसे की question number first में दिया हुआ था 4157 अब इसको हमको एबकस पे represent करना है तो कैसे करेंगे यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजे यह digit है 7 तो इसमें हम लोग 7 एबकस बनाएंगे 1 2 3 4 5 6 और यह 7 ठीक है उसी तरह से इसमें भी 5 दिया हुआ है तो 5 एबकस बनाएंगे 1 2 3 4 5 ओके next 1 1 है तो सिर्फ 1 ही हम एबकस बनाएंगे फिर यहाँ पे next 4 है 1 2 3 और यह 4 यह हम लोग का complete हो गया यानि यहाँ पे आप लोग को number given में दिया हुआ है और इसी number का use करते हुए हम लोग को यहाँ पे एबकस बनाने है ठीक है उसी तरह से next इसमें इसी का question number 2 का ही हम लोग भी देखते हैं यहाँ पे जैसे यहाँ पे digit लिखा हुआ है यहाँ पे लिखा हुआ है